नमस्कार स्वागत है आपका समाचार एक्सप्रेस में और मैं आपके साथ विदिशा शांडिल्या उत्तर प्रदेश के हर दो ही रोड पर उस समय पुलिस प्रशासन में हड़कंप मच गया जब एक खाई में एक लावारिस कार मिली आपको बता दे कि खाई में मिली लावारि हुआ है पुलिस के मताविक मुंबई से गायब हुआ एक व्यक्ति की कार शाहबाद थाना क्षेत्र में लावारिस सवस्था में सड़क किनारे खाई से बरामद हुई है बताया जा रहा है कि बरामदकार महराश्टर से चलकर गुजरात के सूरत वर राजस्तान के कर हर दोई के कसबा शाहबाद पहुची बरामदकार में सीट पर बैठे पुतले को कंबल से बनाया गया और उसे मोजे तथा टोपी पहनाई गई थी तथा पुतले को जलाने का भी प्रयास किया गया है मौके पर पहुची कोतवाली पुलिस और फोरेंसिक टीम पूरे मामल फिलाल देखने वाले लोगों ने किसी बड़ी अन्होनी की आशंका जताई है बरामतकार के संबंद में अपर पुलिस अधिक्षक पश्चिमी कपिल देव सिंग ने बताया कि पल्टी कार में एक पुतला भी मिला है मुंबई से एक आदमी गुम हुआ था जिसकी आखरी ल लास्ट लोकेशन साहाबाद के आसपास का था और उनका मोबाइल बंद है उनकी गाड़ी की खोज की जाए उनकी खोज की जाए पुलिस ने खोज बीन सुरू किया तो उनकी गाड़ी साहाबाद से पहले हरदोई की तरफ वाले ट्रैक पे खंती में पड़ी हुई मिली थी इसमें हम लोगों के द्वारा फिल्ड यूनिट, सर्विलांस, टीम को और S.I.M.T. को लगाया गया है कि सभी तथों पर सभी बिंदों पर इसकी जाच की जाए गाड़ी को देखा गया तो प्रथम दिश्टया गाड़ी के अंदर एक पुतला बनाया गया है जो कपड़ों, कंबल आदी को लपेट करके बनाया गया है उसको सॉक्स पहनाय गये है, टोपी पहनाय गयी है, टीसर्ट पहनाय गयी है और उस पुतले में आग लगाने की कोशिस की गयी है सभी टीमें हमारी वहाँ पर कान कर रही है और उनकी रिपोर्ट का हमें इंतजार है इसमें जो भी अग्रेतर का रुवाई होगी, जो प्रगती होगी उससे अवबत कराया जाएगा ऐसे ही लेटेश को ब्रेपाने के लिए बल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइग, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वादी करेंगेट एंटर्पाइब